Hello guys, welcome to Techky Yasser YouTube channel. और गाइस अगर आप मुझसे पूछते हो कि भाई इंडिया में सबसे गर्मा गर्म सेगमेंट कौन सा, यहाँ पर सबसे ज़्यादा स्मार्टफोन बिक रहे हैं, तो मैं आपको बोलूँगा 15,000 की जो रेंज है ना, उसमें आपको ऑलमोस्ट फ्लैगशिप टाइप के फीचर 70 to 80% देखने को मिल जाते हैं। और सबसे ज़्यादा लोग यहाँ पर जो है 15,000 की रेंज में स्मार्टफोन प्रीफर करें, ऐसा रिकॉर्ड आया था। और तो क्योंकि मैंने सोचा कि यार आप लोगों के साथ में जो शेयर कर दूँ कि यहाँ पर जो है टॉप 5 अमेजिंग स्मार्टफोन जो कि आप इंडिया में नवंबर के महीने में परचेस कर सकते हो। अच्छे फीचर्स भी बताऊंगा, कमियां भी बताऊंगा, प्राइस पॉइंट भी बताने वाला हूं। तो ये वीडियो देखोगे तो डेफिनेटली जो आपके सारे कंफ्यूजन है वो दूर होने वाले हैं। तो उसी बात पे कर देना एक वीडियो को लाइक। ये वीडियो का लाइक का टारगेट रखते हैं हम 2000 लाइक्स का। I hope क्या पर आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। हमारी लिस्ट में जो नंबर 5 पोजीशन पे जो स्मार्टफोन आता है, ये आता है सैमसंग की तरफ से Samsung M30s। ये कुछ ही टाइम पहले यहाँ पर लॉन्च हुआ था। प्राइस पॉइंट की अगर हम बात करें तो जो बेस वेरिएंट है 464 आपको 14,000 में देखने को मिल जाता है। ये फोन पे बहुत ज्यादा बार आपको ऑफर देखने को मिलते हैं और ऑफर के साथ में देखोगे तो लगभग 12,500 13,000 के आसपास आपको आराम से फोन देखने को मिल जाता है। तो क्या ये प्राइस पॉइंट पे ये फोन को आपको लेना चाहिए? डेफिनेटली अगर आप सैमसंग लवर हो तो भाई इससे बेटर डिवाइस ये प्राइस पॉइंट पर देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको डिजाइन वगैरह आपको अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। Display one of the best है, 6.4 इंच का एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, वो भी फुल HD+ resolution के साथ में। ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिल जाता है, एक्सिनोस का 9611 देखने को मिल जाता है जो कि डिसेंटली परफॉर्म कर जाता है। As well as triple layer camera है, तो कैमरे का भी यहाँ पर जो सपोर्ट है काफी अच्छा है। इमेजेस वगैरह लो लाइट सैंपल्स वगैरह काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं। 6000 mAh की आपको मैसिव बैटरी देखने को मिल जाती है। वन UI अच्छी तरीके से काम कर जाता है। सो ऑल इन ऑल अगर ये स्मार्टफोन को देखते हो, सैमसंग लवर हो नहीं भी हो, तो अगर आपको एक अच्छा डिसेंट इनफ स्मार्टफोन चाहिए with good battery life and good camera, definitely आप यहाँ पर 14,000 या आप बोल सकते हो 12,500 में देख सकते हो। कमी की अगर हम बात करें तो build quality in hand feel मुझे ये फोन का इतना बढ़िया सी नहीं लगा था। जो बैक पैनल है वो थोड़ा बहुत आपको चीप देखने को मिलता है। वैसे कवर इस्तेमाल कर लोगे तो आपको वो भी फीलिंग जो दूर हो जाएगी और आप अच्छे से जो है सैमसंग का फोन इस्तेमाल कर सकते हो। तो डेफिनेटली हमारी लिस्ट में जो पांचवा स्मार्टफोन है वह है Samsung Galaxy M30s। So guys fourth number पे हमारी लिस्ट में जो स्मार्टफोन आता है ये आता है पोको की तरफ से Poco F1। एक साल से भी ज्यादा का टाइम यहाँ पर इसे लॉन्च होके हो चुका है, लेकिन स्टिल अभी के जो प्राइस पॉइंट पे मतलब 15,000 में आपको देखने को मिल रहा है। 6 GB 64 GB वाला वेरिएंट और ऑफर लगाओगे 13,500 के आसपास मिल जाता है। And for that price amazing deal है यार। बहुत सारे लोग यहाँ पर इसे परचेज अभी भी कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको फ्लैगशिप प्रोसेसर स्नैपड्रैगन का 845 देखने को मिलता है जो कि अमेजिंग परफॉर्मेंस देता है। ये प्राइस पॉइंट पर इससे बेटर परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलेगी। कैमरा 12+5 मेगापिक्सल का आपको नॉर्मल लगता है, लेकिन अगर आप रियलिटी में इस्तेमाल करते हो जी कैम वगैरह लगा के तो यार आउटस्टैंडिंग रिजल्ट देखने को मिलता है। 48 मेगापिक्सल को भी टक्कर दे देता है। एज वेल एज 4000 mAh की बैटरी है, फास्ट चार्जिंग है, टाइप सी है, IR face unlock का फीचर देखने को मिल जाता है। तो ऑल इन ऑल अगर आपको best performance with good camera with good battery life smartphone चाहिए, Poco F1 को आप देख सकते हो। क्या ये फोन में कमी नहीं है? तो कमी हर फोन में रहती है, ये फोन में भी देखने को मिलेगी कि यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी है थोड़ा मोटा सी स्मार्टफोन लगता है, दिखने में थोड़ा सी आप बोल सकते हो अगली स्मार्टफोन है। साथ में जो इसकी नॉच है बड़ी सी आपको देखने को मिल जाती है, वैसे आईफोन 11 की भी बड़ी है तो उसके साथ हिसाब से चल जाएगा। सो ऑल इन ऑल अगर आज की डेट में भी अगर आप Poco F1 को लेते हो 15,000 में या 13,500 में, स्टील डील है। अगर आपको बड़ी battery with good camera with amazing performance चाहिए, डेफिनेटली आप Poco F1 को आज की डेट में भी चेकआउट कर सकते हो। गाइस थर्ड नंबर पर हमारी लिस्ट में जो स्मार्टफोन आता है Vivo की तरफ से Vivo Z1x। Price point अगर आप देखोगे ऐसे जनरली तो 6 GB 64 GB आपको 17,000 में देखने को मिलता है, लेकिन ऑफर इतना जबरदस्त आ जाता है, मतलब प्रीपेड अलग ऑफर मिलता है, साथ में कार्ड का अलग ऑफर है। तो जनरली अगर आप देखोगे तो 15,000 में तो आराम से ये स्मार्टफोन मिल जाता है, बहुत सी बार आपको 13,500 में भी मिल जाता है। और ये फोन मुझे पर्सनली इतना अच्छा लगा कि मैंने खुद इसे परचेस कर लिया। और ये वीडियो भी जो है Z1x है, यहाँ पर फ्रंट फेसिंग कैमरे से शूट हो रही है। अब प्राइस पॉइंट तो मैंने आपको बता दिया 14-15 हज़ार में आपको आराम से मिल जाता है। अब अगर हम बात करें इसके अच्छे फीचर्स के बारे में तो डिज़ाइन काफ़ी अमेजिंग है, मुझे ज़बरदस्त लगा। डिस्प्ले 6.4 इंच का आपको AMOLED display मिलता है, जो कि अगेन काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले। नॉच बेजल्स आपको काफ़ी कम देखने को मिल जाते हैं। एज वेल एज यहाँ पर जो है आपको UFS 2.1 की स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर जो परफॉर्मेंस है स्नैपड्रैगन का 712 डिसेंट इनफ है। एज वेल एज कैमरा जो बैक में ट्रिपल लेयर कैमरा 48 मेगापिक्सल, सोनी का जो है आपको IMX 582 का मिल जाता है, जो कि अमेजिंग शॉट्स वगैरह वीडियो रिकॉर्डिंग निकाल लेता है। सेल्फी कैमरा अमेजिंग आउटस्टैंडिंग है, 32 मेगापिक्सल का है। साथ में जो है बैटरी लाइफ भी आपको 4500 mAh की है और टाइप सी तो है, लेकिन इसका साथ में जो चार्जर आता है ना 22.5 वॉट का आपको आउट ऑफ the box मिल जाता है और लगभग 1 घंटा 10 मिनट के आसपास ही आपका 0 to 100% charge हो जाता है। अमेजिंग स्मार्टफोन है, डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हैं। सो गाइस क्या ये फोन में कमी नहीं है? तो कमी ये फोन में भी आपको देखने को मिलती है। एक ही मुझे मेजर कमी लगती है कि भाई इसमें आपको माइक्रो SD card का स्लॉट नहीं मिलता है, तो अगर आपको वो रिक्वायरमेंट है तो स्किप कर दो। अगर आप बिना माइक्रो SD card के लेकिन 128 GB वगैरह वेरिएंट अगर आप परचेज कर सकते हो तो डेफिनेटली Z1x को चेकआउट कर सकते हो, काफी बढ़िया डील है। सो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर नंबर सेकंड स्मार्टफोन के बारे में। यार उससे पहले आपको बता दूं जो पहला नंबर और जो दूसरे नंबर वाला स्मार्टफोन था इतने तगड़ा कॉम्पिटिटर है कि मतलब मैं ऐसा कंफ्यूज हो गया था कि यार पहले पे किसको रखूं, सेकंड पे किसको रखूं, लेकिन फाइनली यार मतलब सारे specs, price point, overall value for money के हिसाब से जो है मैंने पहला और दूसरा नंबर यहाँ पर चूज करा हूँ। जो सेकंड नंबर पर हमारी लिस्ट में जो स्मार्टफोन आता है ये आता है Realme की तरफ से Realme XT।
आपको जो बेस वेरिएंट है 464 वैसे तो 16,000 में मिल जाता है, लेकिन बहुत सारी बार आपको ऑफर में जो 14,500 और 15,000 के आसपास मिल जाता है प्रीपेड वगैरह मिला के। तो क्या ये फोन प्राइस पॉइंट के हिसाब से अच्छा है? डेफिनेटली अच्छा है। मेरा one of the favourite smartphone आप इसे बोल सकते हो प्राइस पॉइंट के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पर जो आपको फ्रंट में और बैक में एक्चुअल ग्लास मिलता है वो भी गोरिल्ला ग्लास 5 के साथ में, 6.4 इंच का AMOLED display देखने को मिल जाता है, ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है, स्नैपड्रैगन का 712 है और कैमरा आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरे का सेटअप है, डिसेंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है, 4000 mAh की बैटरी है, 20 वॉट के आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। ऑल इन ऑल भाई क्या लोगे 16,000 में या 14,500 में, इससे बेटर डिवाइस ये सब फीचर्स के साथ में बहुत ही मुश्किल है मिलना। और ये प्राइस पॉइंट पे मेरे हिसाब से ये परफेक्ट स्मार्टफोन है। क्या ये फोन में कमी नहीं है? तो कमी नहीं के बराबर है। फिर भी एक मुझे जो कमी लगती है वो उसका सेल्फी कैमरा जो है लो लाइट में थोड़ा स्ट्रगल करता है। अदरवाइज ये फोन काफी जबरदस्त है, डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। Realme XT one of the best device है 15 से 16,000 की रेंज में। सो गाइस अब बात कर लेते हैं यहाँ पर नंबर 1 स्मार्टफोन के बारे में जो कि 15,000 में इंडिया में फिलहाल के लिए आपको देखने को मिल रहा है। चलिए थोड़ा गेम खेल लेते हैं। अब बिना कमेंट मतलब बिना चीटिंग के नीचे कमेंट सेक्शन में जाके बताओ कि आपको क्या लगता है पहले नंबर पर 15,000 में इंडिया में सबसे बेस्ट डिवाइस कौन सा है। बिना चीटिंग के बताना भाई, बिना भी चीटिंग मतलब चीटिंग मत करना। साथ में चलिए मैं 3 सेकंड का वेट कर लेता हूँ, नीचे कमेंट सेक्शन में वीडियो में जाके बता दो। 1 2 3। I hope कि आपने बिना चीटिंग के यहाँ पर नंबर 1 जो स्मार्टफोन है उसको गैस कर चुके रहेंगे। पहले नंबर पे जो हमारी लिस्ट में स्मार्टफोन आता है ये आता है Redmi की तरफ से, Redmi Note 8 Pro। कुछ ही दिन पहले लॉन्च हुआ था और जो 6 GB 64 GB वाला वेरिएंट जो आपको सिर्फ 15,000 रुपए में देखने को मिलता है, ऑफर में और कम में देखने को मिल जाता है। And for that price it's an amazing device, it's an unbeatable device आप इसे बोल सकते हो। अगर हम बात करें इसके अच्छे फीचर्स के बारे में तो अगेन यहाँ पर आपको फ्रंट में और बैक में एक्चुअल ग्लास मिलता है, वो भी गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन के साथ में। डिस्प्ले आपको 6.5 इंच का बड़ा सी डिस्प्ले मिलता है, वाटर ड्रॉप नॉच है, हाँ IPS panel का इस्तेमाल करा है, लेकिन जो सनलाइट विजिबिलिटी है काफी जबरदस्त है। IPS panel one of the best है ये प्राइस पॉइंट पे। ये अगर रेंज में अगर आप देखोगे IPS को तो सबसे अच्छा आपको देखने को मिलता है। साथ में अगर हम बात करें रैम और स्टोरेज तो मुझे सबसे अच्छी चीज़ ये लगी कि जो बेस वेरिएंट है उसमें आपको 4 GB नहीं मिला, 6 GB के साथ में स्टार्ट करें, काफ़ी बढ़िया बात है। गेमिंग स्मार्टफोन में ऐसा तो रहना ही चाहिए। साथ में जो MediaTek का Helio G90T का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो कि one of the best processor है। ये प्राइस पॉइंट पे मक्खन की तरह आपके सारे गेम्स चल जाते हैं, डे टू डे टास्क भी आराम से हो जाते हैं। 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरे का सेटअप मिलता है जो कि अमेजिंग परफॉर्मेंस आपको देगा कैमरे में। सेल्फी कैमरा भी 20 मेगापिक्सल का डिसेंट इनफ है। 4500 mAh की आपको मैसिव बैटरी है, 18 वाट की चार्जिंग है, वो भी बॉक्स में मिल रहा है, कमाल की बात है। टाइप सी का पोर्ट है, IR blaster है, फिंगरप्रिंट स्कैनर वगैरह आपको बैक में देखने को मिलता है। All in all perfect smartphone है। अब इसमें भी अगर आप बोलोगे भाई कुछ कमी निकालो तो कमी मुझे कुछ नहीं लगी। मैं सिर्फ एक्सपेक्ट कर रहा था कि यार ये फोन अगर AMOLED के साथ में आ जाता और 1-2 हज़ार महंगा भी हो जाता ना मतलब फाड़ के रख देता, लेकिन स्टिल 15,000 में देखते हुए ठीक स्मार्टफोन है। सिर्फ इसकी जो कमी लगी है मुझे एमोलेड की लगी है, अदरवाइज परफेक्ट स्मार्टफोन है। सो गाइस ये थी यहाँ पर टॉप 5 अमेजिंग स्मार्टफोन की लिस्ट जो कि आप नवंबर 2019 में इंडिया में परचेस कर सकते हो। पर क्या मुझे कमेंट सेक्शन में बताना क्या आप मेरी लिस्ट से सहमत हो या नहीं हो, आपके हिसाब से नंबर 1 2 3 4 5 कौन से स्मार्टफोन लेना चाहिए कमेंट सेक्शन में बताना। और पांचों स्मार्टफोन में से आपका फेवरेट स्मार्टफोन कौन सा है और आपको क्या लगता है 15,000 में सबसे बेस्ट स्मार्टफोन इंडिया में भी फिलहाल के लिए कौन सा देखने को मिल रहा है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। सो होप कि अभी तक आपको वीडियो पसंद आई होगी, और कैसे अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं आपसे अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए thank you.